Hello everyone, welcome to PW onlyias। दोस्तों बात करें अगर the hindu के फ्रंट पेज की तो आप नोटिस कर पाओगे कि एक ना डेटा हमारे सामने आया, एक रिसर्च रिपोर्ट हमारे सामने आई है जो बेसिकली ये बताती है कि जो हाउस होल्ड होते हैं उनका जो कर्जा है वो एक नए हाई पे पहुंच चुका है दिसंबर 2023 के डेटा के हिसाब से। इससे पहले भी जो सितंबर में रिपोर्ट आई थी इसी चीज़ के रिगार्डिंग, वहाँ पर भी सिमिलर चीज़ बताई गई थी कि एक्चुअल में लोगों का जो कर्जा है ना वो बढ़ता ही जा रहा है एंड कहीं ना कहीं ये एक थोड़ा कंसर्निंग बात है। इसका रीज़न पता क्या है? इसके साथ में अगर आप नोटिस करोगे ना तो लोगों के हाथ में जो सेविंग्स हैं वो बहुत ज़्यादा कम हो चुकी हैं। तो ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि ओवरऑल जो सिचुएशन है वो काफ़ी एक कंसर्निंग सिचुएशन में आज के समय हमें जो हमारे हाउस होल्ड्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे। अब आप पूछेंगे सर इसके कारण क्या बताए गए हैं? इसके कारण ये बताए गए हैं कि लोगों की जो आमदनी है ना, जो इनकम है, उसके अंदर जो बढ़ोतरी आनी चाहिए वो काफ़ी कम बढ़ोतरी है। तो ये एक मुख्य कारण यहाँ पे रहा है। इसके अलावा और भी बहुत सारे कारण यहाँ पे बताए गए हैं कि ओवरऑल अगर सिचुएशन अगर हम बात करें एम्प्लॉयमेंट के कंसर्न के हिसाब से या बाकी चीज़ों के हिसाब से, तो वो उस लेवल से नहीं बढ़ा जिस लेवल से बढ़ना चाहिए था। एंड ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं एक डिस्ट्रेस दिखाती हैं। हालांकि सरकार का हमारा ये मानना है कि ऐसा नहीं है, हालांकि डेटा तो आरबीआई का ही है, बट सरकार फिर भी कह रही है कि डेटा भले ही ये बता रहा है पर इसका इंटरप्रिटेशन थोड़ा अलग ढंग से भी किया जा सकता है कि हो सकता है कि लोग लोन वगैरह ज़्यादा ले रहे हों, गाड़ियाँ वगैरह ज़्यादा खरीद रहे हों, जिस वजह से उनका कर्जा बढ़ा है। पर ये जो चीज़ है ना, लोगों के हाथ में सेविंग्स कम होना, ये कहीं ना कहीं ना बाकी सारी चीज़ें दिखाता है कि ओवरऑल चीज़ें उतनी अच्छी शायद नहीं है जितनी हमें शायद दिखाई जा रही हैं। बट ये डेटा स्पेशली हाउस होल्ड्स के लिए एक इम्पॉर्टेंट खतरे की घंटी की तरह यहाँ पे हमारे सामने दिख रहा है। दूसरा अगर हम बात करें तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर सेंटर को थोड़ा सुनाया है। क्यों सुनाया है? क्योंकि देखो आप पिछले कुछ समय के अंदर अगर आप बात करो, चाहे आप कर्नाटका की बात करो, तमिलनाडु, केरला, काफ़ी सारी स्टेट्स यहाँ पे सेंटर के अगेंस्ट मूव कर रही हैं कोर्ट के अंदर। इसका कारण पता क्या है? सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि भैया अगर सेंटर चाहता तो आपस में मिलजुल करना ये सारे फैसले किए जा सकते थे, पर ऐसा हो रहा है कि उनको स्टेट्स को कंपेल किया जा रहा है। बहुत सारे ऐसे इश्यूज थे, कावेरी वाला डिस्प्यूट हो गया, बट शायद ऐसा लग रहा है कि सेंटर गवर्नमेंट यहाँ पे स्टेट के साथ एक कंपटीशन में आ चुका है और इस वजह से स्टेट्स के पास कोई ऑप्शन नहीं बच रहा and they have to go to the court ताकि अपने मुद्दे को वो रिजॉल्व करवा पाएँ। तो सुप्रीम कोर्ट ने लगभग दो हफ्ते का यहाँ पे टाइम दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि आप चीज़ों के रिगार्डिंग हमें इसका जवाब दीजिए, क्या ऐसे कारण रहे हैं। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे जो आपको यहाँ पे पता होने चाहिए। दोस्तों डेट है आज की 9 अप्रैल 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर news डिस्कशन के अंदर। पहला जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है इन्फ्लुएंजा ए एच फाइव एन वन। आप सभी ने ना बर्ड फ्लू के बारे में सुना होगा।
बिल्कुल बर्ड फ्लू को ही दरअसल में एच फाइव एन वन के नाम से जानते हैं। आपने जैसे एच वन एन वन सुना होगा ना, वो तो होता है आपका स्वाइन फ्लू, वो तो पिग्स वाला चीज़ होती है, ये भी बहुत जब फैलता है तो बहुत ज़्यादा फैलता है। पर यहाँ पर आज हम एच वन एन वन की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं किसकी, एच फाइव एन वन की। ठीक है सर, अब हुआ पता क्या, यूएसए के अंदर कुछ डेयरी काउस के अंदर हमें ये बर्ड फ्लू देखने को मिला। ठीक है, तो उससे हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि एक्चुअली में एक पर्सन है, बहुत एक बड़े एक्सपर्ट हैं, उन्होंने ये बोला कि ये जो बर्ड फ्लू फैला है ना, ये कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से भी सौ गुना ज़्यादा ख़राब होने वाला है। अब जब ये बातें सुनी गई इस एक्सपर्ट की, तो लोगों के मन में आ गया एक बहुत बड़ा डर, बहुत बड़ा पैनिक यार कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के हमें याद है यार, सेकेंड वेव सबको याद है, राइट। अब ऐसे टाइम के ऊपर जब कोई ऐसा बोलेगा कि ये कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से भी ज़्यादा भयावह होने वाला है, तो सबका कंसर्न बनना बनता भी है। तो एक्चुअली थोड़ा जानते हैं इस बर्ड फ्लू के बारे में कि आखिर ये इतना पैनिक करने की ज़रूरत क्यों नहीं है। ठीक है, मैं वो समझाता हूँ। एच फाइव एन वन जैसे मैंने आपको बताया, बर्ड्स के अंदर हमें देखने वाला एक वायरस देखने को मिल जाएगा। ह्यूमंस भी इस पे रिस्क पे होते हैं, बट बहुत ही रेयरली। समझो इस बात को, मैं बेसिकली कहने की बात पता क्या कह रहा हूँ, जैसे आपके, आपके जो जैसे, अ, पोल्ट्री हो गया, वहाँ पर ये तो बहुत फैलता है और इनके अंदर तो बिल्कुल फैलता ही फैलता है, पर इंसानों के अंदर इनके फैलने की पॉसिबिलिटी बहुत बहुत कम होती है। पुराने टाइम्स में भी अगर आप नोटिस करोगे ना, तो अभी तक जो हम नोटिस करोगे तो जैसे फॉर एग्जांपल ह्यूमन इन्फेक्शन हुआ था एच फाइव एन वन का, वो पहली बार नाइनटीन नाइंटी सेवन के अंदर रिपोर्ट किया गया था हांगकांग के अंदर। तो दो हज़ार तीन और दो हज़ार चौबीस के बीच में एट एटी सेवन केसेस ही देखने को मिले हैं, जिनमें से फोर सिक्सटी टू पीपल की डेथ हो चुकी है। कहने का मेरा पॉइंट ये है कि लोगों के अंदर ह्यूमन इन्फेक्शन जो होता है वो बहुत ही कम है, वेरी वेरी लेस। एक बार हालांकि हो जाए फिर डेथ प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। समझे इस बात को कि लोगों के अंदर होता कम है, पर एक बार अगर हो जाए तो फिर डेथ की प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। पर आप पूछेंगे सर लोगों के अंदर होता ही क्यों है ह्यूमन इन्फेक्शन, इसमें आता ही क्यों है? ह्यूमन इन्फेक्शन के पीछे कई कारण हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो कुछ ऐसे पर्सन हैं जो कहीं ना कहीं बहुत लंबे टाइम के तक एच फाइव एन वन जिन एनिमल्स को है उनके साथ कॉन्टैक्ट में रहते हैं, तब उनको हो सकता है, अदरवाइज ये नहीं फैलता ह्यूमंस के अंदर, बहुत ही रेयरली फैलता है। मैं ये नहीं कह रहा कि जीरो केस होता है, नहीं फैलता है, बट बहुत ही रेयरली यहाँ पे फैलता हुआ हमें देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप और नोटिस करो तो इसका ये ट्रीटमेंट है वो भी हमारे पास अवेलेबल है, और भी वैक्सीन कैंडिडेट्स हमारे पास हैं, पर कहीं ना कहीं रेडिली अवेलेबल हमें नहीं देखने को मिलती। बाकी जैसे मैंने आपको बताया इसकी मॉर्टेलिटी डेथ रेट जो है वो अपने आप में बहुत हाई देखने को मिलती है। ऐसे केस के अंदर जब किसी पर्सन को ये होता है तो उसमें माइल्ड इलनेस हो गया, रेड आईज हो गया जिसको कंजक्टिवाइटिस भी बोलते हैं, या फिर माइल्ड फ्लू सिम्टम्स उसको देखने को मिल जाएंगे। अब ऐसे टाइम के ऊपर ना लोगों के दिमाग में एक सवाल और आता है कि सर जो लोग चिकन खाते हैं, एग्स वगैरह खाते हैं, क्या वो खाना सेफ है? देखो पहली बात तो ये समझो कि अभी ये जो चीज़ हुई है ये यूएसए के अंदर हुई है, तो इंडिया वालों के लिए तो ऐसे कुछ अभी तक तो कंसर्निंग बात नहीं है, कल को इंडिया में होता है तो हाँ थोड़ा कंसर्न बढ़ेगा। दूसरी बात अगर आप नोटिस करोगे ना, एक्चुअल में होता क्या है, अगर कोई पर्सन चिकन को हाई टेम्परेचर पे कुक करते हैं ना जब, तो उस वजह से क्या होता है, उसके पैथोजन मर जाते हैं। तो पैथोजन मरने के बाद वो चीज़ खाने लायक बन जाती है। समझे इस बात को? हालांकि अपनी कंसर्न अपना बिल्कुल जायज़ होना चाहिए, बट पॉइंट मेरा ये है कि जब भी हम चिकन को हाई टेम्परेचर पे उनको कुक करते हैं ना, उससे पैथोजन की डेथ हो जाती है, जिस वजह से वो कंजम्पशन के लिए फिट माने जाते हैं। बाकी आप नोटिस करोगे कि डब्ल्यू एच ओ की जो प्रायोरिटी लिस्ट है पैथोजन ऑफ पेंडेमिक पोटेंशियल, उसके अंदर एवियन इन्फ्लुएंजा नहीं आता। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये लाइन आपसे यूपीएससी पूछ भी सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है Nepal's lower house endorses BIMSTEC charter. देखो आप सभी को बिम्स्टेक के बारे में पता होगा। बिम्स्टेक को 1997 के अंदर फॉर्म किया गया था ताकि रीजनल कॉपरेशन यहाँ पे इंक्रीज हम कर पाएँ। जब देखो स्टार्ट हुआ तब इसके अंदर चार कंट्रीज थी, जिसके अंदर आपका Bangladesh, India, Sri Lanka and Thailand. But बाद में इसके अंदर म्यांमार भी ऐड हो गया एंड फिर इसके साथ ही साथ आपके इन दी एंड नेपाल और भूटान ये भी ऐड हो गए। तो आज के समय आपको टोटल सात कंट्रीज का देखने को मिल जाएंगी, India, Sri Lanka, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Myanmar and Thailand. तो seven countries are there. And आप नोटिस कर पाओगे किस तरह से ये साउथ एशिया को साउथ ईस्ट एशिया के साथ कनेक्ट करता है। बाकी इसमें पाकिस्तान भी नहीं आता तो हमें उसकी भी चिंता नहीं है, राइट। तो इस तरह से आप नोटिस कर पाओगे बिम्स्टेक का फॉर्मेशन किया गया था, जिसका आपको हेडक्वार्टर्स ढाका बांग्ला सेक्रेटेरिएट ढाका बांग्लादेश के अंदर देखने को मिल जाते हैं। अब इनका पर्पस यही था कि देखो बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव है, ठीक है ना, for multi sectoral technical and economic cooperation. तो समय समय के साथ ना इसका जो पर्पस था, जो मिशन था, वो एक्सटेंड होता जा रहा है। जैसे आज के समय इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी तो है ही है, उसके साथ साथ social progress, scientific achievement, peace, stability, connectivity, ये सारी चीज़ें आज के समय हमें देखने को मिल जाती हैं। अब बिम्स्टेक का जो चार्टर था ना, वो अभी 2022 के अंदर ही उसको साइन और अडॉप्ट किया गया था श्रीलंका के अंदर। यहाँ पर डिस्कस किया गया क्या इसके प्रिंसिपल्स, क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए, वो सारी बातें। अब हुआ क्या, ओवर द टाइम पिछले दो सालों के अंदर छह कंट्रीज ने तो इस चार्टर को अडॉप्ट कर लिया था। अब फाइनली जो आपका नेपाल का पार्लियामेंट है उसने भी इस चार्टर को अप्रूव दे दिया है। मेरा कहने का मीनिंग ये है कि चार्टर कब अप्रूवल में आएगा, कब इन्फोर्स में आएगा, जब सारे के सारे, जब हर कंट्री अपने अपने पार्लियामेंट से उसको अप्रूव करवा देंगी। तो यहाँ पर भी यही चीज़ हुई है कि अभी आखिरी जो बचा हुआ था नेपाल, उसने भी यहाँ पर इस बिम्स्टेक चार्टर को इन्फोर्स कर दिया है, पार्लियामेंट से वहाँ पे इन्फोर्स मिल चुका है। तो अब सातों की सातों कंट्रीज ने यहाँ पे बिम्स्टेक चार्टर को इंडोर्स कर दिया है। I hope ये बिम्स्टेक क्या है एंड ओवरऑल ये चार्टर क्या था, ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले टॉपिक तरफ, दैट इज फनीगिरी। देखो आप जानते हो फन के बारे में, जो स्नेक का फन होता है बिल्कुल, और गिरी का मतलब होता है माउंटेन। तो एक्चुअल में ना हमें तेलंगाना के सूर्यापेट डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक माउंटेन देखने को मिलती है, जिसके जो शेप है वो नाग की तरह है, जो फन की तरह है, जिस वजह से इस पर्टिकुलर माउंटेन का नाम पड़ा है फनीगिरी। चलो ये बात तो समझ आई। अब यहाँ पर ना फनीगिरी में आपको बुद्धिस्ट साइट देखने को मिलती है।
अब आप पूछेंगे सर बुद्धिस्ट साइट, हाँ जी बिल्कुल, यहाँ पर आपको बुद्धिज़्म के रिगार्डिंग पहले भी बहुत सारे हमें एक्सकवेशन, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। एंड इवन कुछ एक चीज़ें ऐसी हैं जो महायान बुद्धिज़्म की तरफ हिंट करती हैं एंड कुछ एक चीज़ें ऐसी हैं जो हीनयान बुद्धिज़्म की तरफ हिंट करती हैं। तो दोनों की चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, दोनों को एग्जिस्ट यहाँ पे करती हैं। अब आप पूछें कहाँ पर सर बात कहाँ पे कर रहे हो, देखो ये हम बात कर रहे हैं आपका तेलंगाना के अंदर। यहाँ पर आप नोटिस करो थर्ड से फोर्थ सेंचुरी सीई में आपको इक्ष्वाकु देखने को मिलते हैं, राइट। इक्ष्वाकु जो पीरियड होता है, डायनेस्टी है, वो देखने को मिल जाएगी। अब ऐसा माना जा रहा है कि अभी हमें क्या मिला है, अभी मिला है एक, एक कह लो मटका मिला है, ठीक है। उस मटके के अंदर हमें बहुत सारे कॉइन्स देखने को मिले हैं और ये जब कॉइन्स का हमने देखा गया कि इसका टाइम पीरियड क्या है, तो टाइम पीरियड कुछ और नहीं, वो इक्ष्वाकु पीरियड ही था। लगभग सेकंड थर्ड फोर्थ सेंचुरी उसके आसपास का जो टाइम था ना, उसी टाइम पीरियड के आपको ये कॉइन्स देखने को मिल जाएंगे। तो जैसा मैं आपको कह रहा था, ये एक फेमस बुद्धिस्ट साइट है, ये आपको सूर्यापेट डिस्ट्रिक्ट तेलंगाना के अंदर देखने को मिल जाएगी। नागरम मंडल है वहाँ पे, और ये मूसी की एक ट्रिब्यूटरी है जहाँ पर आपको उसके लेफ्ट साइड पे आपको देखने को मिल जाती है। और थोड़ा हम इसके बारे में डिस्कस करें तो यहाँ पे आप नोटिस कर पाओगे इससे पहले भी बहुत सारी डिस्कवरीज हुई हैं, जहाँ पर आपको महास्तूपा हो गया। आप जानते होंगे ना चैत्यज और विहारास के बारे में। चैत्य आपके रिलीजियस साइट्स होती हैं और आपके जो विहारास होते हैं वो मॉन्क्स के लिए रेस्टिंग प्लेस होते हैं। तो यहाँ पर इस फनीगिरी में आपको यहाँ पे चैत्यज हो गया, विहारास हो गया, हॉल्स हो गया, स्तूपास हो गया, इस तरह से मंडपम हो गया, सर्कुलर चैत्य हो गया, बहुत सारी चीज़ें आपको बुद्धिज्म के रिगार्डिंग देखने को मिल जाएंगी। महायान और हीनयान दोनों यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं। बहुत सारे और भी कल्चरल मटेरियल्स आपको आयरन ऑब्जेक्ट्स हो गया, इंस्क्रिप्शंस हो गया, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। इस रीजन में ये केवल एकमात्र साइट ऐसी नहीं है, बल्कि इसके आसपास और भी बहुत सारी साइट्स हैं। जैसे आपने नागराम का नाम बहुत ही फेमस सुना होगा, सिंगराम का नाम बहुत फेमस सुना होगा, अरवापल्ली हो गया, बाकी भी इसके अलावा भी फेमस हैं, बट ये तीन तो डेफिनेटली काफ़ी बार news में भी आ चुके हैं। तो यहाँ पे ना एक्चुअली तोरन्स भी आपको देखने को मिलते हैं। तोरन्स आप जानते होंगे इस तरह से, जब भी हम बात करते हैं आपके बुद्धिस्ट स्तूपास की, टेम्पल्स की, मोनेस्ट्रीज की, तो एक तरह के गेटवेज आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये तोरण भी आपको इस तरह से तोरण आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस के अंदर बहुत बहुत ज़्यादा ये कॉमन है। और ये जो तोरण है ये आपको महायान और हीनयान दोनों में आपको देखने को मिलता है। बाकी जैसा मैं आपको कह रहा था, ये इक्ष्वाकु डायनेस्टी को यहाँ पे बिलोंग करते हुए कॉइन्स देखने को मिले हैं। ये एक फ्यूडेटरी ट्राइब थी under the patronage of Satavahana empire, जो कि आंध्रा रीजन के ऊपर रूल किया करते थे। आंध्रा रीजन यहाँ पे आपका गोदावरी और कृष्णा वाला जो आपका डेल्टा देखने को मिल जाएगा, राइट। तो ये कुछ पॉइंट ऐसे जो आपको यहाँ पे हिस्ट्री पर्सपेक्टिव से यहाँ पे पता होने चाहिए थे, क्योंकि आप नोटिस करो ना, जो आर्ट एंड कल्चर हो गया, इनके रिगार्डिंग अगर कुछ Current Affairs में आता है डेफिनेटली उसके पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। दोस्तों कल ही हमने United Nation human right council के बारे में पढ़ा था, बिल्कुल। अब वो पढ़ा था कुछ अलग कॉन्टेक्स्ट के अंदर, राइट। अब यहाँ पे आज क्या हुआ है, इनके द्वारा एक रेजोल्यूशन को पास किया गया है ताकि जो भी इंटरसेक्स इंडिविजुअल्स हैं उनके राइट्स को प्रोटेक्ट किया जा पाए। अब पहले तो आपके दिमाग में आएगा सर इंटरसेक्स इंडिविजुअल्स होते क्या हैं, पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। देखो इंटरसेक्स इंडिविजुअल्स ऐसे इंडिविजुअल्स को कहा जाता है जिनके रिप्रोडक्टिव या सेक्सुअल ऑर्गन्स या जो पार्ट्स होते हैं वो मेल या फीमेल की टिपिकल डेफिनेशंस के साथ फिट नहीं बैठते। मैं आपको समझाता हूँ। जैसे इंटरसेक्स को ना चार कैटेगरीज में बांट सकते हैं। एक होता है फोर्टी सिक्स एक्स एक्स। इसका अर्थ ये होता है कि अगर मान लो किसी पर्सन के जो क्रोमोसोम्स हैं या ओवरीज हैं वो एक महिला की हैं, पर उनका जो जेनिटल वाला पार्ट है वो मेल जैसा दिखता है। उसके अलावा फोर्टी सिक्स एक्स वाई, इसका मतलब होता है जब पर्सन के क्रोमोसोम्स होते हैं वो मेल के होते हैं पर जेनिटल्स या तो एब्सेंट होते हैं या फिर फीमेल के होते हैं। इसके अलावा हो सकता है ट्रू गोनाडल इंटरसेक्स। इसमें क्या होता है, एक इंडिविजुअल के मेल फीमेल दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलते हैं। साथ साथ होता है एक कॉम्प्लेक्स और अनडिटर्मिन्ड इंटरसेक्स। यहाँ पर इन तीनों के अलावा कुछ और अगर बच जाए वो एक चौथी कैटेगरी कॉम्प्लेक्स इंटरसेक्स को बोल दिया जाता है। तो जैसे फॉर एग्जांपल आपने एग्जांपल समझ रहे हो तो इसको आप देख पाओगे कि कोई फीमेल हार्मोन लेवल वाली महिला है, वहाँ पे आपको पीनिस देखने को मिलेगा, या फिर कि मेल ट्रेट्स तो हैं पर पेनिस, पेनिस नहीं है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें इस तरह से बहुत सारे और एग्जाम्पल्स भी आप नोटिस कर पाओगे, मेल और फीमेल के जेनिटल कैरेक्टरिस्टिक्स होना, उनका ब्लेंड होना, या फिर अगर आप नोटिस करोगे कि और इस तरह के जो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस हैं, ये सारे इंटरसेक्स की कैटेगरी में आ जाते हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ है, ह्यूमन राइट काउंसिल के अंदर ना एक रेजोल्यूशन स्टार्ट किया गया फिनलैंड, साउथ अफ्रीका, चिली और ऑस्ट्रेलिया के द्वारा, इसको जिसको पास भी कर दिया गया। यहाँ पर बात यही करी गई कि एक्चुअली इंटरसेक्स इंडिविजुअल्स के साथ ना बहुत सारी वायलेंस, बहुत सारी डिस्क्रिमिनेशन या हार्मफुल प्रैक्टिसेस या फिर मिस ट्रीटमेंट देखने को मिलता है, तो उसी को ख़त्म करने के लिए यहाँ पर ये रेजोल्यूशन यहाँ पे लाया गया। तो ऑलरेडी बहुत सारे नेशंस ने बहुत अच्छा अच्छा काम इस डायरेक्शन में किया भी है, जैसे ऑस्ट्रेलिया, माल्टा, स्पेन ने ऑलरेडी एक लेजिस्लेशन लेके आ चुके हैं। कीनिया और पोर्टुगल ने भी वेरियस मेजर्स लिए हैं ताकि उनकी हेल्थ केयर एजुकेशन को बेहतर किया जा पाए। मैक्सिको, साउथ अफ्रीका के अंदर भी एंटी डिस्क्रिमिनेशन स्टैचूज हमें देखने को मिल जाएंगे। तो ये आप स्टैट्यूट्स, ठीक है ना, स्टैट्यूट्स आपको देखने को मिल जाएंगे ताकि प्रॉपर इनको भी इक्वालिटी मिले। तो इंडिया में भी अगर हम बात करें, देखो इंडिया में हमने कोशिश ज़रूर करी है, 2021 के अंदर एक मूवमेंट भी स्टार्ट होती हुई देखने को मिलती थी, जहां पर हमें देखने को मिला कि किस तरह से जो कुछ सर्जरीज करी जाती हैं, जो कि कुछ अननेसेसरी फोर्सफुल सर्जरीज होती हैं, उनके ऊपर एक रोक लगाई जा पाए, इसके रिगार्डिंग ये मूवमेंट स्टार्ट हुई। इवन तमिलनाडु ने यहाँ पे 2019 के अंदर लीगल प्रोटेक्शन देने वाला पहला स्टेट बना। इवन दिल्ली मेडिकल काउंसिल ने भी सपोर्ट किया ठीक है ना, डीसीपीसीआर की यहाँ पे रिकमेंडेशन को, जिससे बात करी गई कि हम सर्जरीज जो कि अननेसेसरी सर्जरीज हैं उनको बैन करें। हालांकि अभी तक उसके रिगार्डिंग कुछ हुआ नहीं है, पर डेफिनेटली कोशिश यहाँ पे जारी है। इसी तरह से आपको इंटरसेक्स एशिया के नाम से भी एक ऑर्गेनाइजेशन एशिया में देखने को मिल जाएगी, जो कि इनके इंटरसेक्स पीपल के राइट्स को प्रोटेक्ट करती है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक रहेगा Kumittipathi testifies to the prehistoric Kongu region. दरअसल मैं आपको इसका मीनिंग समझाता हूँ। कुछ लोगों के द्वारा क्या किया गया, कुछ लोगों के द्वारा तमिलनाडु कोयम्बटूर के पास में एक विलेज है कुमितिपथी, वहां पर पेंटिंग्स थी, ठीक है ना, रॉक आर्ट पेंटिंग्स, उनको डिस्ट्रॉय कर दिया गया, उनको डैमेज कर दिया गया। पहले तो आप लोकेशन समझो, देखो तमिलनाडु के अंदर यहाँ पे आपको कोयम्बटूर देखने को मिल जाएगा, बिल्कुल इसके पास में ही आपको ये गांव देखने को मिलता है कुमितिपथी, ठीक है। और ऐसा माना जाता है ये, ये जो रीजन है ना, दिस इज कोंगू रीजन, ठीक है ना, कौन सा रीजन, कोंगू रीजन, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ना ओवर द टाइम बहुत सारी पेंटिंग्स हमें डिस्कवर हुई हैं और ऐसा माना जाता है ये पेंटिंग्स ना लगभग तीन हज़ार साल पुरानी है। सोच पा रहे हो, तीन हज़ार साल पुरानी पेंटिंग्स। तो इंपॉर्टेंट रॉक पेंटिंग्स यहाँ पे आपको इस तरह से देखने को मिल जाती हैं। अब ये जो पेंटिंग्स बनाई जाती थी इनमें आप नोटिस भी कर पाओगे कुछ एनिमल्स देखने को मिलेंगे, कुछ ह्यूमन फिगर्स, कुछ आपको रथ वगैरह भी आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इनको ड्रॉ किया जाता था नेचुरल केव की पेंटिंग्स के ऊपर, जो आपकी केव्स होती हैं उनकी पेंटिंग, उनकी वॉल्स के ऊपर विद वाइट पिगमेंट्स। अब बहुत सारे जो आपके हिस्टोरियंस हैं वो इसको अलग अलग तरह से इंटरप्रेट करते हैं, कोई कहता है ये रथ है, कोई कहता है पीकॉक है, बट एनीवेज आप समझ गए कि रॉक आर्ट कितना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमें हिस्ट्री को कंस्ट्रक्ट करने के अंदर इंपॉर्टेंस रखता है। इवन 2020 या 2021 के मेंस के अंदर भी यूपीएससी ने इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा हुआ है। देखो केव पेंटिंग्स आप जानते हो, इनको पिक्टोग्राफ्स के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर रॉक आर्ट्स के अंदर आपके स्टोन के ऊपर, वॉल्स के ऊपर आपको पेंटिंग्स आपको देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको ड्राइंग्स हो गया जिनको पिक्टोग्राफ्स बोलते हैं, कार्विंग्स हो गया, पेट्रोग्लिफ्स हो गया, एनग्रेविंग्स, रॉक अरेंजमेंट्स हो गया, ग्राउंड ड्राइंग्स हो गया। ये अलग अलग तरह के रॉक आर्ट्स आपको अलग अलग सेंचुरी से देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं बात करूं यहाँ पे कुमतिपत्थी की, तो आप नोटिस करोगे ऐसा बताया जा रहा है कि यहाँ पर जैसे रथ वगैरह के हो गया, ह्यूमन फिगर्स हो गया, एंशिएंट इनहेबिटेंट्स के रिगार्डिंग सीन्स देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ ही साथ ना केव्स के अंदर आपको कुछ छोटे छोटे होल्स भी देखने को मिलते हैं, जो ये बताते हैं कि शायद इसको पानी को स्टोर करने के लिए रखा गया होगा या किसी और पर्पस के लिए हो गया। यहाँ पे जो मटेरियल यूज होता है वो इनऑर्गेनिक वाइट पिगमेंट और नेचुरल गम देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ एक्सपर्ट्स ने ये भी कहा है कि जो डिफरेंट डिफरेंट पेंटिंग्स है ना वो अलग अलग समय के ऊपर बनी हुई हैं, तो उनके अंदर क्या चेंजेस आते हैं समय के साथ पेंटिंग्स के अंदर, वो भी हमें यहाँ पे सीखने को मिलता था। पर जो लोगों ने यहाँ पे इस पेंटिंग को डैमेज कर दिया, कुछ गलत लोगों ने, वो भी हमें चीज़ें देखने को मिलती हैं। साथ ही साथ अगर आप नोटिस करो तो आसपास के एरियाज़ के अंदर भी इस तरह की पेंटिंग्स आपको देखने को मिल जाएंगी। काफ़ी सारे लोग ना यहाँ पे एलिफेंट की इमेज को इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं। एक्चुअल मैं आपको समझाता हूँ, यहाँ पर एक एलिफेंट इमेज है जो बात करी जाती है कि शायद वो यहाँ की इस केव की सबसे ओल्डेस्ट पेंटिंग है, सबसे पुरानी पेंटिंग है। इसका अर्थ जो लोग निकालते हैं ना, वो ये निकालते हैं कि शायद ये लोग एलिफेंट्स को कैप्चर करते थे और उनका ट्रेड करते थे। और इवन ये जो जगह है ना कुमती पत्थी, ये दो जगहों से बहुत पास में है। एक जगह है आपकी मबूता पत्थिम, ठीक है ना, ये जो जगह है ना यहाँ पर महूत रिया करते थे। महूत मतलब जो आपके महावत होते हैं ना, महावत समझते हो, महावत बेसिकली वो लोग होते हैं जो आपके एलिफेंट्स का ध्यान रखते हैं, उनको ड्राइव करते हैं, उनको ट्रेन करते हैं, उनके, उनकी देखभाल करते हैं, उनको बोलते हैं महावत। तो महावत जहाँ पे रहते थे उस जगह का नाम है मवता पत्ती। और साथ ही साथ एक और जगह है वेल्थनम वलम, ठीक है ना, ये एक जगह है जहाँ जिसका मतलब ही एलिफेंट होता है। तो लोगों को ऐसा लगता है, हिस्टोरियंस को ऐसा लगता है कि शायद ये जो यहाँ पे लोग थे वो एलिफेंट ट्रेड के अंदर इन्वॉल्व थे, ठीक है। हालांकि इसका क्लेम बहुत हिस्टोरिकल कुछ ज़्यादा एविडेंस नहीं है, बट ऐसा माना जाता है। तो ये कुछ टॉपिक्स थे जो आज हमें डिस्कस करने थे। इसी डिस्कशन के बेसिस के ऊपर कुछ मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, जिनका मुझे आप नीचे कमेंट्स में आंसर बता सकते हो, इनमें से कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। कल मैंने आपको जो होमवर्क दिया था उसका आंसर डिस्कस कर लेते हैं। यूएनएचआरसी की बात करें तो पाँच साल का नहीं, ये तीन साल का टर्म होता है। और मैंने आपको बताया था कि दो बार हो सकता है, उसके बाद फिर रीअपॉइंटमेंट के लिए वो एलिजिबल नहीं होते टू कंसेक्यूटिव टर्म्स के बाद। तो पहला स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। यूटीसी वाला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट आपको देखने को मिलेगा। काला अजर की बात करें तो बिल्कुल लीशमैनिया पैरासाइट के द्वारा ये कॉज किया जाता है, तो थर्ड इज ऑल्सो करेक्ट. इसके साथ ही आज का आपका होमवर्क रहेगा एक 2016 का पॉलिटी का क्वेश्चन है, ठीक है, ट्राई कीजिएगा, इसको आना चाहिए आपको ये आंसर अगर आपने लक्ष्मीकांत अच्छे से पढ़ी हुई है। 2012 में एक क्वेश्चन पूछा गया था हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का, तो ये भी आप नीचे मुझे कमेंट्स में बता सकते हो। कल मैंने आपको जो होमवर्क दिया था उसका आंसर डिस्कस कर लेते हैं। देखो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था सोमनाथ टेम्पल के रिगार्डिंग। अब पहली बात ये कह रहा है कि सोमनाथ टेम्पल जो ज्योतिर्लिंग श्राइन्स हैं उनमें से एक है। बिल्कुल, देखो आपको जो बारह ज्योतिर्लिंग देखने को मिलेंगे शिवाजी के, भगवान शिव के सॉरी, उनमें से एक इसको माना जाता है। ऐसा भी कुछ लोग कहते हैं कि शायद सबसे जो पुराना या जो सबसे सेक्रेट है वो यही आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये बात तो बिल्कुल करेक्ट है, ये तो सबको पता ही होना चाहिए। सेकंड स्टेटमेंट की बात करें कि इसका एक डिस्क्रिप्शन अल बरूनी के द्वारा दिया गया था। यस, जो एक अल बरूनी अरब ट्रैवलर थे ना, उनके द्वारा इसके डिस्क्रिप्शन दिया गया था। एंड बाद में 1024 के अंदर जो महमूद ऑफ गजनी था उसने भी यहाँ पे आया था बाद में, ठीक है, तो दूसरा भी करेक्ट है। तीसरे स्टेटमेंट की बात जो कर रहा है ना वो तीसरा गलत हो जाएगा। एक्चुअल में क्या है, जो आज के समय के ऊपर सोमनाथ टेम्पल आपको देखने को मिलता है, उसकी जो रिकंस्ट्रक्शन का काम था ना, वो हमारे जो पहले होम मिनिस्टर थे वल्लभ भाई पटेल जी, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, उनके द्वारा यहाँ पे ऑर्डर किया गया था। 1951 जब बाद में इनकी डेथ हो जाती है, उसके एक साल बाद, मतलब कुछ टाइम बाद बेसिकली इसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होगी 1951 के अंदर, उस समय हमारे देश के जो राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, उन्होंने यहाँ पे इसकी प्राण प्रतिष्ठा करी थी, ना कि डॉक्टर एस राधाकृष्णन जी ने। तो कौन थे वो? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। तो तीसरा आपका इनकरेक्ट हो जाएगा, पहले दो स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हैं। इसके अलावा मैंने आपको ये होमवर्क भी दिया था with regards to Indian swamp deer barasingha के रिगार्डिंग। देखो यहाँ पे इसका सही जवाब रहेगा मध्य प्रदेश का आपका जो कान्हा नेशनल पार्क है, ठीक है। कान्हा नेशनल पार्क आप जानते होंगे मध्य प्रदेश की जो मांडला डिस्ट्रिक्ट है, बालाघाट डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। एंड ये ऐसा पहला टाइगर रिजर्व है जिसने ऑफिशियली इंट्रोड्यूस किया है इस मैस्कट भूर सिंह द बारासिंगा। तो अगर आपने थोड़ा Current Affairs पढ़े होते तो बड़े आराम से ये क्वेश्चन हो जाता। तो पहला option number A is the correct answer. तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल pw onlyias official जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो एंड अपनी प्रेपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। Thank you very much for the discussion.